नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का The News में। आपको बता दें कि छत्तीसगढ़ का मतदान जो है अभी जस्ट समाप्ति हुआ था कि Congress में बवाल देखने के लिए मिल रहा है। पार्टी में भीतर घात को लेकर राजीव भवन में जमकर हंगामा देखने के लिए मिला है और यह हंगामा भी Congress के नेता Congress के एक अन्य नेता के खिलाफ कर रहे हैं। और Congress में आपसी कलह जो है ये हमेशा एक बड़ा कारण रहा है सत्ता गंवाने के पीछे। ऐसे में अल्पसंख्यक आयोग के जो प्रदेश अध्यक्ष है, जो Congress के हैं, उन पर गंभीर आरोप लगाए जा रहे हैं। दूसरी तरफ वोटिंग के बाद से Congress में ज्यादा हलचल देखने के लिए मिल रही है। नब्बे सीटों के प्रत्याशियों की रायपुर में मीटिंग हुई और बागियों को नोटिस भेजा जा रहा है, लेकिन इससे क्या कोई फायदा होने वाला है? क्योंकि छत्तीसगढ़ में Congress की पोजीशन लगातार जो है आप कह सकते हैं कि कमजोर हो रही है। भूपेश बघेल से जुड़ा mahadev betting app का मामला है जो तूल पकड़ रहा है। दूसरी तरफ BJP की जमीन यहाँ पर मजबूती से अगर आप देखेंगे बढ़ रही है और Congress का जो अंतरकला है वो भी अब इनके अगर आप कहेंगे कमजोर ग्राउंड का कारण बनता हुआ नजर आ रहा है। एक एक करके जान लेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर ये चुनावी अगर आप कहेंगे घमासान जो है इस वक्त Congress में क्यों मचा हुआ है। तो छत्तीसगढ़ में दूसरे चरण के मतदान के बाद चुनावी घमासान जरूर थम गया, लेकिन चुनाव के दौरान पार्टी में भीतरघात को लेकर Congress में एक बार फिर जोरदार बवाल मचा हुआ है। आज राजीव भवन में अगर हम बात करें, प्रदेश प्रभारी कुमार सैलजा और प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैज के सामने ही केशकाल से पहुंचे सैकड़ों की संख्या में Congress कार्यकर्ताओं ने जमकर बवाल काटा। राजीव भवन में नारेबाजी करते हुए पार्टी में भीतर घात कर नुकसान पहुंचाने वाले अल्पसंख्यक अध्यक्ष पर कार्रवाई को लेकर जमकर हंगामा किया गया। छत्तीसगढ़ में विधानसभा का चुनाव संपन्न होने के बाद अब राजनीतिक पार्टियां सीटों की अंक गणित में जुट गई है और इसी कड़ी में आज Congress की प्रदेश प्रभारी कुमारी सैलजा रायपुर में राजीव भवन में मीटिंग ले रही। बताया जा रहा है कि राजीव भवन में कुमारी सैलजा और दीपक बैज की मौजूदगी में जब पार्टी नेता मीटिंग कर रहे थे, तभी केशकाल से Congress प्रत्याशी सतराम नेताम सैकड़ों की संख्या में Congress कार्यकर्ताओं के साथ रायपुर स्थित राजीव भवन पहुंचे, जहां बैठक के दौरान ही राजीव भवन के बाहर पहुंचे Congress कार्यकर्ताओं ने नारेबाजी करते हुए जमकर हंगामा किया। बताया जा रहा है कि नाराज Congress कार्यकर्ताओं ने Congress अल्पसंख्यक आयोग के प्रदेश अध्यक्ष अमीन मेमन पर चुनाव के दौरान पार्टी विरोध कार्य करने के साथ ही भीतरघात करने का गंभीर आरोप लगाया। प्रभारी कुमार सैलजा और दीपक बैज ने इस मामले की शिकायत करने राजीव भवन पहुंचे। कार्यकर्ताओं ने अमीन मेमन पर तत्काल कार्रवाई करते हुए पार्टी से बाहर करने की जो मांग है वह हाईकमान के सामने रखी है।
राजीव भवन में हुए इस हंगामे के दौरान पार्टी नेताओं ने नाराज कार्यकर्ताओं को समझाइश देते हुए उनकी शिकायत पर संज्ञान लेने का आश्वासन दिया गया। गौरतलब है कि छत्तीसगढ़ की 90 विधानसभा सीटों में मतदान के बाद Congress प्रत्याशियों के साथ बैठक लेकर उनकी जीत हार का मूल्यांकन कर सीटों की अंक गणित में जुट गए। ऐसे में चुनाव के ठीक बाद भीतरघात को लेकर पार्टी में उपजे विवाद पर अब हाईकमान किस तरीके से अगर आप कहेंगे कि रिएक्ट करती है या किस तरीके से अगर आप कहेंगे कि इस उपजे हुए विवाद को जो है संभालती है या इस उपजे हुए विवाद का जो अगर आप कहेंगे सोल्यूशन निकालती है, ये देखना जो है अब बाकी है। आपको बता दें कि आने वाला वक्त ही जो है बता पाएगा कि किस तरीके से इस वक्त जो सिचुएशन है उसका समाधान होगा। छत्तीसगढ़ में 90 सीटों पर वोटिंग पूरी हो चुकी। अगले महीने 3 दिसंबर को ईवीएम खुलने के साथ छत्तीसगढ़ में किसकी सरकार बनेगी यह तय होगा, लेकिन इससे पहले Congress पार्टी में हलचल तेज हो गई। Congress की प्रदेश प्रभारी और प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैज ने प्रदेश Congress भवन में बड़ी बैठक बुलाई। अलग अलग संभाग के कांग्रेसी प्रत्याशियों ने वन टू वन चर्चा की जा रही है। यह रिजल्ट के आने से पहले Congress सभी नब्बे सीटों पर क्या स्थिति है इसको लेकर मीटिंग की गई। दरअसल शुक्रवार को सत्तर विधानसभा सीटों पर वोटिंग हुई। इसके अगले ही दिन Congress की इस बैठक ने हलचल तेज कर दी। प्रदेश Congress भवन में पीसीसी चीफ आज सुबह से Congress के प्रत्याशियों से रिपोर्ट जो है ले रहे हैं। वहीं अब प्रभारी कुमारी सैलजा जो है वो भी मीटिंग में पहुंची। Congress सभी नब्बे सीटों में कितनी सीटों पर जीत रही और कितनी सीटों में Congress पिछड़ी है, इसको लेकर मंथन किया गया। पहले दौर की बैठक में अधिकांश बस्तर संभाग के कांग्रेसी प्रत्याशी शामिल हुए। सबसे चुनाव में वोटिंग को लेकर चर्चा की। आपको बता दें कि बैठक में आज पहले चरण में 20 सीटों पर प्रत्याशियों को मीटिंग में बुलाया गया। इसके साथ ही रायपुर संभाग में भी नजदीकी प्रत्याशी बैठक में शामिल हो रहे हैं। रविवार को भी Congress भवन में बैठक होनी, यानी Congress पूरे 90 सीटों में अपने प्रत्याशियों में स्थिति को समझने के लिए लगातार बैठक और मंथन जो है वो कर रही है। और इसके अलावा बैठक में पार्टी के अधिकृत प्रत्याशियों के खिलाफ काम करने वाले कांग्रेसियों को पार्टी लगातार नोटिस जो है जारी कर रही है। इसमें आज अब तक पांच नेताओं ने पार्टी के कारण बताओ नोटिस भी जारी कर दिया है। चुनाव में पार्टी के खिलाफ काम करने वालों को नोटिस भेजा जा रहा है। तो प्रदेश, आपको बता दें कि प्रदेश Congress कमेटी के सचिव त्रिलोक श्रीवास पर आरोप लगे हैं कि बेलतरा विधानसभा क्षेत्र के पार्टी अधिकृत प्रत्याशी के खिलाफ पार्टी विरोधी काम करने का आरोप लगा है, इसलिए प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैज ने कारण बताओ नोटिस जारी किया है। चंद्रपुर विधानसभा से पूर्व ब्लॉक अध्यक्ष तारकेश्वर गभेल भवन और सत्रिमाण कमकार कल्याण मंडल के सदस्य दुर्गेश जायसवाल, शक्ति जिले की जो है नेत्री गीतांजलि पटेल को 24 घंटे भीतर जवाब देने के लिए नोट जारी किया। इसके अलावा राज्य बाल संरक्षण आयोग की सदस्य पुष्पा पाटले को पामगढ़ विधानसभा में पार्टी के खिलाफ काम करने पर 24 घंटे के भीतर जवाब देने के लिए कारण बताओ जो नोटिस है वो जारी जो है कर दिया गया है। तो आप समझ सकते हैं कि कितना कुछ जो है इस वक्त हलचल चल रहा है, कितना कुछ जो है देखने के लिए लगातार मिल रहा है। काफी ज्यादा अगर आप कहेंगे हलचल मची हुई है, Congress की स्थिति ऐसे ही कमजोर है और जिस तरीके से अभी सिचुएशन है Congress की स्थिति दिन पर दिन और भी ज्यादा कमजोर होती हुई नजर आ रही है, जिसे ये कहना गलत नहीं होगा कि ऐसी अगर स्थिति बनी रही तो Congress को इससे भारी नुकसान जो है हो सकता है, क्योंकि चुनाव का रिजल्ट अभी आने बाकी है। अंतरकला की खबरें चली रही थी, भूपेश बघेल के लिए भी रास्ते आसान नजर नहीं आ रहे थे, उनकी भी सीट पर दावेदारी जो है देखने के लिए मिल रही है। उनके भी सीट पर अगर आप कहेंगे तो हाल जो है बहुत ज्यादा ही बेहाल नजर आ रहा है, क्योंकि उनकी जो सीट है उस पर भी अब दावेदारी ठोक रही है। मुख्यमंत्री को लेकर भी, सीट को लेकर भी कुर्सी पर खींचतान है। अभी टीएस, अगर हमने आपको बताया था कि T. S. Singh Dev द्वारा क्या कुछ इसे लेकर भी बयान दिया गया, तो पार्टी की मुश्किलें जो है लगातार जो है बढ़ रही है। चुनाव के रिजल्ट अभी आने बा-, आने बाकी है, लेकिन जो ये अंतरकला है इसका फायदा BJP को हो सकता है और Congress इसकी वजह से भारी नुकसान में जा सकती है, क्योंकि जहां जहां ज्यादा अंतरकला देखने का ये मामला सामने आया, आया है वहां वहां इन्होंने अपनी जमीन जो है वो खो दी है। वहां वहां उन्हें जो आप, आप कह सकते हैं नुकसान जो है वो भारी भरकम जो है उन्हें देखने के लिए मिला है। तो आप समझ सकते हैं कि Congress के लिए कितनी ज्यादा अगर आप कहेंगे कि, अ, जो है मुश्किलों भरा ही होने वाला है। और अगर इनकेस अगर Congress के हाथ सत्ता आती है तो वहां पर भी एक साथ लेकर चलने में Congress असमर्थ अभी से ही नजर आ रही है। तो ऐसे में हमने आपको जो, जो है ये पूरा मामला विस्तार से बताया कि पूरा मामला क्या है, किस तरीके से Congress में अंतरकला का ये मामला लगातार बढ़ता हुआ जा रहा है और अब Congress के प्रत्याशी, Congress के ही जो कार्यकर्ता है, Congress के, अ, जो अन्य लोगों के खिलाफ, अन्य नेता के खिलाफ अब बगावती स्वर अपनाते हुए नजर आ रहे हैं, जिससे Congress की मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही है। ऐसे में अब इस पूरे मामले पर आपकी भी जो राय हो हम कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करिएगा। धन्यवाद।